Good morning everyone. Last lecture में हमने अध्ययन किया था मौद्रिक नीति क्या होती है, किस हिसाब से ये काम करती है, कौन है जो मौद्रिक नीति को लागू करता है, मौद्रिक नीति समिति के बारे में हमने अध्ययन किया। आज हम उसमें आगे कंटिन्यू करते हैं। आज हम अध्ययन करेंगे इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ Monetary policy, यानी जो मौद्रिक नीति है वो किस हिसाब से मनी सप्लाई को कंट्रोल करती है या इन्फ्लेशन को या इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रभावित करती है। तो कुछ ना कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जिनके माध्यम से मौद्रिक नीति को अप्लाई किया जाता है। यानी अर्थव्यवस्था की जैसी कंडीशंस हैं कि अर्थव्यवस्था स्लो डाउन की ओर है या ग्रोथ की ओर है या बूम है, रिसेशन है, तो उसके हिसाब से मौद्रिक नीति के कुछ इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जिनकी रेट्स में अप डाउन किया जाता है या उसमें कुछ संशोधन किया जाता है ताकि जो अर्थव्यवस्था है उसको सही दिशा में चलाया जा सके। तो आज उन्हीं इंस्ट्रूमेंट्स का हम देखेंगे। मोस्टली ये जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं इनको दो भागों में बांटा जाता है, क्वालिटी और क्वांटिटिव। तो आज हम इसी की स्टडी करते हैं। यहाँ एक डायग्राम के द्वारा आपको समझाया गया है कि जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं Monetary policy के वो हैं क्वालिटिव और क्वांटिटिव। क्वालिटिव जो आपको दे रखे हैं उसके अंदर आपको पॉलिसी रेट और ओपन मार्केट ऑपरेशन और रिजर्व रेशियो तीन बताए गए हैं। पॉलिसी रेट क्या होती है, जो एक बेस रेट होती है जिसके आधार पे जो केंद्रीय बैंक होता है वो कमर्शियल बैंकों के साथ लेन देन करता है। तो मेनली पॉलिसी रेट के अंदर आपका आता है repo rate, reverse repo rate, bank rate और एमएसएफ। एमएसएफ फॉर मार्जिन यहाँ शॉर्ट में लिखा गया है मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट बोलते हैं इसको। ये क्या होती हैं, किस हिसाब से ये कार्य करती हैं, इसी लेक्चर के अंदर हम आगे डिटेल से देखेंगे। यहाँ पहले हम ये देख लेते हैं कि मेजर ये कितने प्रकार की होती है, तो क्वांटिटिव और क्वालिटिव। और क्वालिटिव के अंदर पहला है पॉलिसी रेट। पॉलिसी रेट को फिर आगे सब भागों में बांटा गया, कौन सा, repo rate, reverse repo rate, bank rate और एमएसएफ। सेकंड बात करते हैं क्वांटिटिव की, तो इसके अंदर आपका आता है open market operations. Open market operations में क्या किया जाता है कि जो सिक्योरिटीज होती है उनका लेन देन करता है आरबीआई कमर्शियल बैंकों के साथ में, तो उसको बोला जाता है ओपन मार्केट ऑपरेशन। क्वांटिटिव के अंदर लास्ट है रिजर्व रेशियो। रिजर्व रेशियो यानी एक अब जो बैंकिंग नॉर्म्स और रेगुलेशन है उसके आधार पे जो बैंकों के कोष होते हैं उनके कुछ परसेंटेज उन्हें अपने पास या आरबीआई के पास रखने होते हैं रिजर्व के रूप में। ये केंद्रीय बैंक फाइनल करता है कि कितने रखने हैं, ये टाइम के हिसाब से और इनमें चेंजेस होते रहते हैं। इसके अंदर मेनली कौन से आते हैं रिजर्व रेशियो में, दो, सीआरआर और SLR. CRR means cash reserve ratio, नगद आरक्षित अनुपात बोला जाता है इसको। इसी लेक्चर में हम देखेंगे इसको डिटेल से। और सेकंड आता है आपका एसएलआर, स्टैच्यूटरी लिक्विड रेशियो। ये था आपका क्वांटिटिव टेक्निक्स जो है, इंस्ट्रूमेंट्स हैं Monetary policy के टूल्स जो हैं वो। दूसरा आपका आता है क्वालिटिव। क्वालिटिव के अंदर क्या किया जाता है ये कि मेनली इसमें कुछ चीज़ें बाउंड की जाती हैं कि आप इस क्षेत्र में इतना काम नहीं करोगे। ये जो क्वांटिटिव होती है ये डायरेक्ट उस ऑपरेशन को कंट्रोल करती हैं और ये एक मेजर लिमिटेशंस के रूप में काम करती हैं जो क्वालिटी होती हैं। इसके अंदर आपका पहला आता है मार्जिन रिक्वायरमेंट्स, दूसरा है moral suasion and last one is selective credit control. तो हम स्टार्ट करते हैं रेपो रेट से। पहला जो हमारा है रेपो रेट क्या होता है कि आपको पहले भी पीछे के लेक्चर में भी आपको समझाया गया था इसके बारे में कि वो रेट जिसके ऊपर जो केंद्रीय बैंक होता है, सेंट्रल बैंक होता है, वो जो कंट्री का एक कोई भी केंद्रीय बैंक, जैसे कि हमारे यहाँ पे आरबीआई है, तो वो क्या करेगा, कमर्शियल बैंक को उनको उधार देता है, उनकी जो शॉर्टफॉल शॉर्ट टाइम के लिए जो उनको फंड की आवश्यकता होती है उसकी पूर्ति करता है। यानी repo rate is the rate at which the central bank of country, which in India is RBI of a country, lends money to commercial banks against the pledge of government securities in the event of shortfall funds. यानी कि जो शॉर्टफॉल उसकी जो आवश्यकता है कमर्शियल बैंक की, अगर उसे धन की आवश्यकता है तो वो क्या करता है, जो अपनी जो सिक्योरिटीज होती हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, उनके बेस पे वो क्या करता है, आरबीआई से या केंद्रीय बैंक जो होता है उससे पैसे लेता है। तो ये जो इसके लिए जो रेट चार्ज करता है उसको क्या बोला जाएगा, रेपो रेट बोला जाता है। अब ये कैसे इफेक्ट करेंगी, तो जैसे पहले डायग्राम में आपको बताया गया कि जैसे इंक्रीज इन रेपो रेट, अब आपने क्या किया कि रेपो रेट को बढ़ा दिया, तो रेपो रेट क्या है आपको समझ में आया कि जो कमर्शियल बैंक है वो केंद्रीय बैंक से क्या लेते हैं, उधार लेते हैं। अब जब वो उधार ले रहे हैं, इंक्रीज कर दी रेपो रेट, इंक्रीज कर दी तो मतलब जो कमर्शियल बैंक है उनके लिए जो फंड हो रहे हैं उसकी कॉस्ट क्या होगी, हाई कॉस्ट होगी। तो पहले डायग्राम में आपको बताया गया कि इंक्रीज इन रेपो रेट, इसका इफेक्ट क्या हुआ, high cost of fund for banks, यानी बैंक को अब जो फंड मिलेंगे वो क्या मिलेंगे, महँगे मिलेंगे। अगर उनको महँगे मिल रहे हैं तो इसका रिजल्ट क्या होगा, high cost of borrowings for customers. अब वो क्या करेंगे, जो उनके कस्टमर है उनको अगर वो लोन देंगे तो उन्हें पीछे से अगर पैसा महँगा मिल रहा है तो आगे भी वो चार्ज क्या करेंगे, एक्स्ट्रा चार्ज करेंगे अपनी कॉस्ट निकालने के लिए, और कुछ प्रॉफिट भी ऐड करेंगे फिर कस्टमर को देंगे। यानी जैसे ही रेपो रेट को इंक्रीज किया तो जो बैंक की कॉस्ट थी वो बढ़ गई, बैंक की कॉस्ट बढ़ने के कारण कस्टमर के लिए कॉस्ट बढ़ गई। अब जब कस्टमर के लिए कॉस्ट बढ़ गई तो बोरोवर्स डिस्करेज टू बोरो। अब जो पैसा लोन लेने वाला है या जिसको पैसा चाहिए वो क्या करेगा, उससे डिस्करेज होगा, क्योंकि उसको क्या मिल रहा है, पैसा महँगा मिल रहा है। पहले सही मिल रहा था लेकिन जैसे इनके रेपो रेट को इंक्रीज किया गया उसके लिए पैसा क्या हो गया, महँगा हो गया। अब वो महँगा हो गया तो जो मनी सप्लाई है वो क्या होगी, रिड्यूस होगी। अब बोरोवर्स क्या करेगा, डिमांड नहीं करेगा, डिमांड नहीं करेगा तो सप्लाई भी मनी की क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। यानी अर्थव्यवस्था में अगर हमें मुद्रा की कमी करनी है तो मौद्रिक नीति के अंतर्गत हम जो हमारा इंस्ट्रूमेंट्स है रेपो रेट, अगर हम उसको इंक्रीज करते हैं तो रेपो रेट क्या हो जाएगी, जो मनी सप्लाई आप क्या है वो रिड्यूस हो जाएगी। अब हमें मनी सप्लाई बढ़ानी है तो हम इसका क्या करेंगे, जस्ट उल्टा करेंगे। यानी हमने क्या किया, दूसरे डायग्राम में आपको बताया कि डिक्रीज इन रेपो रेट, जैसे ही आपने डिक्रीज किया तो जो बैंक है उसके लिए जो पैसा प्राप्त कर रहा है उसको क्या मिलेगा, कम कॉस्ट पे मिलेगा, यानी low cost of funds for bank. Bank कौन से, कमर्शियल बैंक्स। अब जब उनको सस्ता मिल रहा है तो वो क्या करेंगे, कस्टमर को और बोरोवर्स को क्या देंगे, सस्ता देंगे। यानी कस्टमर के लिए भी पैसा क्या हो रहा है, सस्ता पड़ रहा है, यानी low cost of borrowers borrowing for customers, यानी कस्टमर के लिए जो उधार प्राप्त कर रहे हैं उनके लिए उसकी कॉस्ट क्या आ रही है, कम आ रही है। तो जब कम लागत पे पैसा मिल रहा है तो जो बोरोवर्स होते हैं वो क्या होते हैं, एनकरेज होते हैं। एनकरेज होंगे तो वो क्या करेंगे, ज़्यादा डिमांड करेंगे, यानी मनी सप्लाई क्या होगी, इंक्रीज होगी। यानी हमें अर्थव्यवस्था के अंदर मुद्रा की अगर हमें सप्लाई रिड्यूस करनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, रेपो रेट को इंक्रीज करना पड़ेगा, और मनी सप्लाई को बढ़ाना है तो हम क्या करेंगे, रेपो रेट को डिक्रीज करेंगे। तो ये एक डायग्राम के द्वारा आपको समझाया गया कि किस हिसाब से रेपो रेट जो है वो एक इंस्ट्रूमेंट्स के रूप में काम करती है मनी सप्लाई को रिड्यूस या इंक्रीज करने के लिए।
अब बात करते हैं रिवर्स रेपो रेट की, यानी ये क्या है, रेपो रेट का रिवर्स है, रिवर्स रेपो रेट। अब इसमें क्या होता है कि जो कमर्शियल बैंक के पास जो एक्स्ट्रा पैसे पड़े होते हैं वो क्या करते हैं, केंद्रीय बैंक के पास जमा करवा देते हैं। तो वो जब उसके बदले जो बैंक, केंद्रीय बैंक इन्हें जो रेट्स या इंटरेस्ट देगा उसको क्या बोला जाता है, रिवर्स रेपो रेट बोला जाता है। Reverse repo rate is the rate of interest offered by RBI, central bank, on loan taken by it for a short period from banks. यानी आरबीआई को कभी कभी क्या होता है, पैसे की आवश्यकता होती है, तो वो क्या करता है, शॉर्ट टाइम के लिए कमर्शियल बैंक्स जो होते हैं उनसे क्या करता है, वो बोरो करता है। तो उसके बदले जो उन्हें वो चार्ज पे करता है उसको क्या बोला जाता है, रिवर्स रेपो रेट बोला जाता है। This is done to absorb liquidity from bank. ये किस लिए किया जाता है कि अर्थव्यवस्था के अंदर मान लो पैसा ज़्यादा है, बैंकों के पास पैसा या कोष मुद्रा बहुत ज़्यादा पड़ी है उनके पास, तो वो जैसे ही अर्थव्यवस्था के अंदर उस पैसा को डालेंगे तो धीरे धीरे क्या होगी, इन्फ्लेशन बढ़नी स्टार्ट होगी। इन्फ्लेशन कैसे बढ़ती है इन चीज़ों से, इसी चैप्टर में हम आगे देखेंगे। तो जब पैसे को, लिक्विडिटी को कम करना है तो बैंकों के पास से पैसा लेना है, तो पैसा कैसे ले, तो अगर जैसे जो बैंक जमा कराएंगे, कब जमा कराएंगे, जब उन्हें कुछ कमाई होगी, यानी रिवर्स रेपो रेट जो अब उसने बढ़ा दी। पहले जैसे बैंक अपना पैसा केंद्रीय बैंक के पास जमा करवाते हैं तो मान लो उनको पाँच परसेंट इंटरेस्ट दे रहा था, अब केंद्रीय बैंक ने घोषणा की कि अगर आप अपना एक्स्ट्रा पैसा मेरे पास जमा करवाओगे तो मैं आपको पच्चीस परसेंट इंटरेस्ट दूंगा। तो जो बैंक होते हैं वो इनकरेज होते हैं अपना फंड्स आरबीआई के पास जमा कराने के लिए, और अर्थव्यवस्था से क्या होता है, पैसा निकलकर वापस आरबीआई की तरफ चला जाता है, केंद्रीय सत्ता के पास चला जाता है। तो this is done to absorb liquidity from bank against to collateral of eligible government security. अब इसके बदले वो क्या करता है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज इशू कर देता है उनको, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के बदले वो देगा, और वापस जब वो उनको गवर्नमेंट सिक्योरिटीज देंगे तो उसके ऊपर वो कुछ उनको पेमेंट कर देगा, एक्स्ट्रा अमाउंट के रूप में चार्ज कर लिया जाता है। तो ये होती है आपकी रिवर्स रेपो रेट। अब इसका इफेक्ट्स क्या होगा, उसी डायग्राम के द्वारा हम समझ सकते हैं कि पहला इंक्रीज इन रेपो रेट, जैसे ही आपने रेपो रेट को इंक्रीज किया तो जो बैंक होते हैं, banks can get more money by lending to RBI. क्या करेंगे वो, इंक्रीज हो रहा है तो वो क्या करेंगे, आरबीआई को देने के लिए इनकरेज होंगे। They are encourage to lend to RBI rather than to customer. जब आरबीआई ने रेट बढ़ा दिया तो वो कस्टमर को पैसा देने की बजाय आरबीआई को देंगे, क्योंकि एक तो कस्टमर को लोन देंगे तो उसमें गारंटी भी नहीं होती है, रिस्क भी होती है, प्लस उसके रेट भी उन्हें कम मिल रही है, लेकिन आरबीआई उन्हें ज़्यादा दे रहा है, तो वो क्या होंगे, एनकरेज होंगे। तो जो पैसा है वो क्या करेंगे, आरबीआई की तरफ फंड जाएगा, यानी अर्थव्यवस्था से पैसा निकलकर, बैंकों से निकलकर केंद्रीय बैंक के पास चला जाए, यानी अर्थव्यवस्था से पैसा क्या हुआ, कम हुआ, यानी मनी की सप्लाई डिक्रीज हो गई। यानी आपको मनी की सप्लाई अगर डिक्रीज करनी है तो आप क्या करोगे, जो रिवर्स रेपो रेट है उसको इनको इनकरेज करोगे या उसको बढ़ाओगे। अब रिवर्स रेपो रेट को आपने डिक्रीज कर दिया, दूसरे डायग्राम में आपको ये चीज़ बताई कि तो इसका रिजल्ट क्या होगा, banks get, get less money by lending to RBI, they are discourage to lend RBI so they can lend more to public. अब जब रिजर्व बैंक ने रिवर्स रेपो रेट बिल्कुल कम कर दी, मान लो पहले दस परसेंट दे रहा था, बोला कि मैं तो एक परसेंट दूंगा आप अगर अपना पैसा मेरे पास जमा करवाते हो तो। अब जब वो पैसा बैंक उसको जमा कराने के बजाय वो क्या करेगा, कस्टमर को देना ज़्यादा पसंद करेगा, यानी जो इसका रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा कि अर्थव्यवस्था के अंदर जो है मनी सप्लाई बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी। यानी अर्थव्यवस्था से अगर हमें मनी सप्लाई कम करनी है तो आप इंकरेज कर दीजिए रिवर्स रेपो रेट को, और इंक्रीज करनी है तो आप रिवर्स रेपो रेट को डिक्रीज कर दीजिए। ये इसी डायग्राम के द्वारा आपको बताया गया है। अब बात करते हैं बैंक रेट की। बैंक रेट क्या होता है? Bank rates refer to official interest rate of in which RBI will provide loans to the banking system. जो एक बेस रेट के रूप में ये चीज़ काम करती है, इसको बैंक रेट बोला जाता है। ये ऑफिशियल इंटरेस्ट रेट होती है जिसके ऊपर आरबीआई क्या करता है, लोन्स प्रोवाइड करता है पूरे बैंकिंग सिस्टम को, which includes commercial cooperative banks, development banks, etc. यानी जितने भी बैंक हैं उनको प्रोवाइड करवाता है फंड। अब बात आ गई रेपो रेट में भी ये चीज़ की जाती है तो रिवर्स और इसमें बैंक रेट में भी ये की जा रही है, तो इसमें डिफरेंस क्या है? डिफरेंस इसके जो मैकेनिज्म है उसके अंदर होता है मेनली, तो दोनों का काम एक ही है। The difference जो मैंने वो मैकेनिज्म लेंडिंग का, जो रेपो रेट के अंदर होता है वो कमर्शियल बैंक जो क्या करते हैं कि बोरो करते हैं मनी फ्रॉम आरबीआई, और क्या करते हैं उसके बदले सिक्योरिटीज या बॉन्ड या अपना एग्रीमेंट साइन करते हैं। वो कोई पे तो करे नहीं उस टाइम सिक्योरिटीज के बदले। अब जब वो सिक्योरिटीज वापस जमा मांगने जाएँगे बैंक के पास से, तो बैंक उनसे एक्स्ट्रा चार्ज कर लेता है। जैसे कि एक उदाहरण के द्वारा आपको यहाँ पे बताया गया कि जैसे रेपो रेट है छः परसेंट और एक कमर्शियल बैंक है उसको ने बोरो किया है आरबीआई से दस हज़ार, the interest paid to RBI will be छः सौ रुपये, छः परसेंट चार्ज है। तो जब वो वापस अपनी सिक्योरिटीज परचेज करने जाएगा उसके पास, बैंक के पास में, तो उसको दस हज़ार छः सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। यानी कि आपको बताया कि रेपो रेट के अंदर क्या होता है कि वो केंद्रीय बैंक से पैसा प्राप्त करता है। अब जब पैसा प्राप्त करेगा तो वो अपनी सिक्योरिटीज होती है वो उसके पास क्या रखता है, गिरवी रखता है। तो स्टार्टिंग में उसने कहा मुझे दस हज़ार रुपये चाहिए, तो उसने दस हज़ार रुपये की सिक्योरिटीज रख दी। अब वो जब वापस अपनी सिक्योरिटीज लेने जाएगा तो उसको उतना पैसा जमा कराना होगा, लेकिन वो दस हज़ार लेने की बजाय जो जो रेट है रिवर रेपो रेट है उसका चार्ज करके उतने अमाउंट लेता है। और बैंक रेट के अंदर आपका क्या होता है कि loans are given to either by direct lending और बाय डिस्काउंटिंग the bill और कमर्शियल बैंक और ट्रेजरी बिल। तो मेन जो इनका मैकेनिज्म का ही फर्क है, दोनों चीज़ें लगभग एक जैसी होती हैं। अब बैंक रेट का क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो जैसे इंक्रीज इन बैंक रेट, आपने क्या किया, बैंक रेट को बढ़ा दिया केंद्रीय बैंक ने, तो कॉस्ट क्या होगी? अब कमर्शियल बैंक जो प्राप्त करेंगे फंड उसकी कॉस्ट क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, क्योंकि आरबीआई ने क्या कर दिया, बैंक रेट बढ़ा दिया। और बैंक रेट क्या होता है, जो कमर्शियल बैंक उनको फंड देता है उनके रेट चार्ज करता है वही है। तो high cost borrowings to customer, अब जब उनको ज़्यादा महँगा मिल रहा है कमर्शियल बैंक को तो वो क्या करेंगे, कस्टमर के लिए ज़्यादा लगाएँगे। तो जो बायर हैं या बोरोइंग्स हैं या कस्टमर हैं वो क्या होंगे, डिस्करेज होंगे, और मनी सप्लाई क्या होगी, रिड्यूस होगी। और जस्ट इसका आप अपोजिट करेंगे यानी डिक्रीज करेंगे बैंक रेट में, तो उसका इफेक्ट क्या होगा, मनी सप्लाई इंक्रीज होगी। ये सेम उसी तरह काम करता है जो आपको पीछे बताया गया। अब आता है आपका MSF, marginal standing facility rate. MSF क्या होता है? MSF rate refers to the rate at which the scheduled bank, जो कि अनुसूची में अनुसूचित है, scheduled bank can borrow funds overnight. Overnight यानी एक शॉर्ट टाइम के लिए जो उनका आवश्यकता होती है, from RBI against government securities, यानी कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज रखे ओवरनाइट जो उनकी आवश्यकता होती है कमर्शियल बैंक या शेड्यूल्ड बैंक की, वो क्या करते हैं, केंद्रीय बैंक से उधार ले सकते हैं। They are usually <clears throat> तो ड्यूरिंग सेवर कैश शॉर्टेज, अचानक से उन्हें कोई कैश कैश की आवश्यकता पड़ जाती है, जैसे कि मान लो अचानक से कोई एल आई सी मैच्योर हो रही है या अचानक से कुछ कर्मचारी रिटायर हुए, अचानक से किसी को आवश्यकता पड़ गई पैसे की ओवरनाइट के लिए, तो वो क्या करते हैं, इस एमएसएफ रेट के ऊपर स्केड्यूल्ड बैंक जो होते हैं वो बोरो कर सकते हैं किससे, आरबीआई से। मोस्टली जो इनकी एक लिमिट बनाई गई है कितनी लिमिट तक आप ले सकते हो, वैसे तो कोई, कोई बैंक कितना भी लेगा ओवरनाइट के लिए, तो इसकी कुछ लिमिट है कि bank can borrow up to one percent of their aggregate net demand and time liabilities, NDTL. यानी एनडीटीएल क्या होता है, जितनी भी बैंक के पास उसकी जमाएँ हैं, चाहे वो टाइम लाइफ डिपॉजिट्स हैं या फिर जो इसके हैं वो डिमांड डिपॉजिट। डिमांड डिपॉजिट्स क्या होते हैं कि बैंक में कस्टमर कुछ पैसा जमा कराते हैं, तो सीधा पैसा जमा कराते हैं, उनके खाते में होता है, वो कभी भी निकाल सकते हैं, उसमें कोई टाइम फाइनल नहीं होता, तो उसको जो बोला जाता है वो डिमांड लाइबिलिटीज बोला जाता है। और टाइम लाइबिलिटीज क्या बात कि कस्टमर ने जो पैसा जमा कराया है, कुछ भी जमा करवाया बैंक के अंदर, तो वो एक उसके अंदर फिक्स टाइम पीरियड है, एक साल के लिए, दो साल के लिए, पाँच साल के लिए, तो उसको टाइम लाइबिलिटीज बोला जाता है। तो वो क्या करते हैं, उसके पास जितने भी पैसे जमा हैं उनके खुद के या किसी और बैंक के, जितने भी टाइम लाइबिलिटीज हैं उसके, यानी जितने जमाए हैं और जो उसके डिमांड लाइबिलिटीज हैं, उन टोटल का एक परसेंट तक वो बोरो कर सकता है किससे, आरबीआई से। अब इसका इफेक्ट क्या होगा, यानी increase in M S M S F. अगर एमएसएफ रेट बढ़ा दी जाती है तो क्या होगा, high cost to funds for banks, यानी ओवरनाइट के लिए पैसा चाहिए और अगर वो रेट महँगा मिल रहा है तो उसकी कॉस्ट क्या होगी, ज़्यादा ज़्यादा होगी, तो कस्टमर के लिए क्या होगा, ज़्यादा चार्ज होगा और मनी सप्लाई क्या होगी, कम होगी। और इसका जस्ट रिवर्स करते हैं, अगर डिक्रीज करेंगे तो इसका इफेक्ट क्या आएगा, मनी सप्लाई इंक्रीज होगी। अब बात करते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन की। ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या होता है कि खुले बाजार की क्रिया इसको बोला जाता है। इसके अंदर क्या करता है कि जो आरबीआई होता है वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की परचेज या सेल्स करता है, इसको ओपन मार्केट कंडीशन बोला जाता है। ये मोस्टली दो प्रकार की होती है, या तो आरबीआई परचेज करेगा या आरबीआई क्या करेगा, सेल्स करेगा। अब जैसे अर्थव्यवस्था के अंदर जो है जो लिक्विडिटी है उसको बढ़ाना है तो वो क्या करेगा, परचेज करेगा, परचेज ऑफ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। अब वो बैंकों से गवर्नमेंट सिक्योरिटीज परचेज कर रहा है तो परचेज करेगा तो उसके बदले क्या देगा, वो पैसा देगा। सिक्योरिटीज उसने अपने पास रख ली और पैसा किसको दे दिया, बाकी बैंकों को दे दिया। तो अर्थव्यवस्था के अंदर क्या होगा, मुद्रा बढ़ेगी। यानी अगर मंदी की कंडीशन चल रही है तो आरबीआई क्या करेगा उस टाइम, बैंकों से गवर्नमेंट सिक्योरिटीज परचेज करेगा और उसके ऊपर बदले उन्हें पैसा देगा, उनको पैसा देगा तो वो बोरोवर्स को पैसा देंगे, कस्टमर को देंगे, कस्टमर को देंगे तो वो मार्केट के अंदर आएगा और अर्थव्यवस्था के अंदर सप्लाई बढ़ेगी। अब उसे ये लग रहा है कि नहीं, हमें तो एब्जॉर्ब करना है, अर्थव्यवस्था के अंदर पैसा बहुत ज़्यादा है, इससे इन्फ्लेशन बढ़ रही है, चीज़ों के रेट ज़्यादा बढ़ रहे हैं, लोगों की परचेजिंग पावर बढ़ी हुई है, ज़्यादा पैसा है उनके पास, उनको एब्जॉर्ब करना है, तो वो क्या करेगा, सेल करनी स्टार्ट करेगा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को। जब वो सेल करेगा तो बैंक उनको परचेज करेंगे, कमर्शियल बैंक। जब वो परचेज करेंगे तो उसके बदले वो क्या करेंगे, पेमेंट किसको करेंगे, आरबीआई को। तो उनका जो मुद्रा उनके पास पड़ी है वो किसके पास चली जाएगी, केंद्रीय बैंक के पास चली जाएगी। यानी अर्थव्यवस्था से मुद्रा निकलकर कमर्शियल बैंकों से निकलकर केंद्रीय बैंक के पास चली गई, यानी एब्जॉर्ब कर लिया उसने किसको, लिक्विडिटी को। एक सिस्टम से, हमारा आर्थिक जो सिस्टम है उससे लिक्विडिटी को ऑब्जर्व कर लिया। और अर्थव्यवस्था या सिस्टम के अंदर हमें लिक्विडिटी बढ़ानी है तो क्या करेगा वो, परचेज ऑफ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज करेगा।
अब एक उदाहरण के द्वारा आप इसको समझिए कि कैसे इसका इफेक्ट पड़ता है। तो जैसे कि purchase of securities by RBI, तो यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको आरबीआई बताया गया, इधर आपका एक बैंक लिया हमने एसबीआई, कोई भी बैंक ले सकते हैं आप, पीएनबी, जो भी आपको सही लगे। तो अब ये क्या कर रहा है, परचेज कर रहा है। तो जो बैंक के पास जो सिक्योरिटीज पड़ी हैं वो क्या करेगा, सिक्योरिटीज परचेज की बैंक ने, अब इसने परचेज की तो सिक्योरिटीज के बदले वो उतने अमाउंट पेड करेगा या उसको कोस्ट देगा कुछ ना कुछ। तो इसने क्या किया, एक फ्लो मनी का बन गया, किसके पास आ गया वो फ्लो, वापस एसबीआई बैंक के पास आ गया। अब एसबीआई बैंक के पास जब ज़्यादा पैसा है तो वो क्या करेगा, पैसा अपने पास तो रखेगा नहीं, तो वो क्या करेगा, more funds available to public या कस्टमर या जो उसके लेने वाले हैं, उनके इन्वेस्टर हैं, जो उनको अवेलेबल करवाएगा। तो अब वो पैसा क्यों कहाँ गया, केंद्रीय बैंक से निकल के एसबीआई के पास, एसबीआई ने क्या किया, उसको पब्लिक को दे दिया। अब पब्लिक के पास आ गया तो मनी सप्लाई क्या होगी, इंक्रीज होगी, अर्थव्यवस्था के अंदर वो पैसा लगना स्टार्ट हो गया, इस में परचेजिंग बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये हुआ इसका परचेज सिक्योरिटीज का इफेक्ट। अब अगर ये सेल करता है तो क्या होगा, यानी इसने क्या किया, सेल किया, तो सेल किया सिक्योरिटीज को, तो उसको परचेज कौन करेंगे, कमर्शियल बैंक परचेज करेंगे, क्योंकि उनको इंटरेस्ट रेट अच्छा मिल रहा है। तो जब वो परचेज करते हैं तो बैंकों के पास जो पैसा पड़ा एक्स्ट्रा वो किसके पास चला गया, केंद्रीय बैंक के पास चला गया। अब जब एसबीआई के जो पास जो पैसा था, जो कस्टमर्स को देना था या बोरोवर्स को देना था, वो उसने किसको दे दिया, आरबीआई को। अब उसके पास तो पैसा बचा नहीं, तो उसके पास पैसा बचा नहीं है तो लोगों को भी वो नहीं दे पाएगा, कस्टमर को नहीं दे पाएगा, लोन कम दे पाएगा। जब वो लोगों को नहीं दे पाएगा तो अर्थव्यवस्था से पैसा क्या होगा, डिक्रीज इन मनी सप्लाई हो गया। तो एक डायग्राम के द्वारा आपको ये दोनों चीज़ें समझाएगी कि किस हिसाब से कार्य करती हैं। अब बात करते हैं जो हमने अभी तक अध्ययन किया उसको एक टेबल के माध्यम से समझते हैं कि इसका इफेक्ट्स कैसे पड़ता है। तो यहाँ स्टार्टिंग में आपको बताया गया है कि टू इंक्रीज मनी सप्लाई और टू रिड्यूस मनी सप्लाई, यानी अगर हमें मनी सप्लाई इंक्रीज करनी है तो जो ये सारी रेट्स हैं इनको हम बढ़ाएंगे या घटाएंगे, और अगर इसको सप्लाई को क्या करना है, रिड्यूस करना है तो हम इसका क्या करेंगे। ऊपर आपको जो अभी तक अध्ययन किया गया वो बताया गया repo rate, reverse repo rate, bank rate, MSF and open market operations. तो अब हमें क्या करना है, अर्थव्यवस्था के अंदर इंक्रीज करना है किसको, मनी सप्लाई को। तो रेपो रेट क्या होता है, रेपो रेट को क्या करेंगे, रिड्यूस करें या इंक्रीज करें, हम इसको रिड्यूस करेंगे। रिड्यूस क्यों करेंगे, क्योंकि जब ये कम रेट पे मिलेगा तो बैंकों को, उनको आगे कस्टमर को कम रेट पे देंगे, कम रेट पे देंगे लोग ज़्यादा बोरो करेंगे, ज़्यादा बोरो करेंगे तो अर्थव्यवस्था में सप्लाई क्या होगी, इंक्रीज होगी। इस तरह रिवर्स रेपो रेट है, रिवर्स रेपो रेट को भी क्या करना पड़ेगा, रिड्यूस करना पड़ेगा, क्योंकि अगर उसको इंक्रीज कर दिया तो बैंक जो होंगे वो लोगों को धन देने की बजाय आरबीआई को देंगे, और हमें किस पैसा कहाँ लाना है, मार्केट के अंदर लाना है। तो रिवर्स रेपो रेट को हम क्या करना पड़ेगा, रिड्यूस करना पड़ेगा। इस तरह बैंक रेट को हम क्या करेंगे, इसको भी रिड्यूस करना पड़ेगा, क्योंकि इसी रेट जो रेट होती है इनकी शॉर्ट टाइम के लिए वो केंद्रीय बैंक द्वारा अन्य बैंकों पर चार्ज की जाती है, तो वो कम रेट पे मिलेंगे तो आगे सस्ते रेट पे देंगे। इसी तरह एमएसएफ, इसको भी हम क्या करेंगे, रिड्यूस करेंगे, क्योंकि ओवरनाइट के लिए जब पैसा लेते हैं वो एमएसएफ होता है और वो सस्ते पे मिल रहा है तो आगे भी सस्ता मिलेगा, तो मनी सप्लाई बढ़ानी तो इसको भी क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। अब इस इन चार रेट्स का जस्ट अपोजिट अगर हम देखें कि मनी सप्लाई को क्या करना है, हमें रिड्यूस करना है, तो इन सभी को क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा। कई बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपके आते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर, उनमें पूछ लिया जाता है कि अगर अर्थव्यवस्था में मनी सप्लाई इंक्रीज करनी है तो निम्न में से कौन सी रेट को डिक्रीज किया जाएगा, इस किसको इंक्रीज किया जाएगा। तो एक टेबल के द्वारा आपको समझाया गया है कि शॉर्ट में आप इसको ट्रिक के द्वारा भी याद कर सकते हैं।
अब बात करते हैं लास्ट ओपन मार्केट ऑपरेशन की। तो अर्थव्यवस्था के अंदर अगर मनी सप्लाई इंक्रीज करनी है, इंक्रीज करनी है तो केंद्रीय बैंक क्या करेगा, सिक्योरिटीज को क्या करेगा, परचेज करेगा, उसके बदले पैसा देगा, उनको पैसा मिलेगा तो कमर्शियल बैंक किसको पैसा देंगे, कस्टमर्स को देंगे, तो वो क्या करेगा, परचेज करेगा। और अर्थव्यवस्था से मनी सप्लाई डिक्रीज करनी है तो वो क्या करेगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को सेल करेगा। यानी ओपन मार्केट ऑपरेशन में अगर परचेज की कंडीशन चल रही है तो इसका मतलब क्या है, अर्थव्यवस्था में मनी सप्लाई इंक्रीज होगी, और सेल की व्यवस्था चल रही है तो डिक्रीज होगी। अब बात आती है रिजर्व रेशियो की। रिजर्व रेशियो क्या होता है, एक अमेंडमेंट के द्वारा जो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट है उनके द्वारा अपने जो एनडीटीएल होती है, जो आपको पीछे बता दिया गया, उसके कुछ परसेंटेज अपने पास रिजर्व के रूप में रखने होते हैं। अब ये फाइनल किसके द्वारा किए जाते हैं, ये रेट्स केंद्रीय बैंक द्वारा फाइनल की जाती है, और किस पे लागू की जाती है, जो कमर्शियल शेड्यूल्ड बैंक होते हैं उनके लिए ये लागू होती है। उन्हें अपने जो रिजर्व होते हैं एनडीटीएल उसके कुछ परसेंटेज अपने पास या केंद्रीय बैंक के पास रखने पड़ते हैं, उसे रिजर्व रेशियो बोला जाता है। पहला था आपका cash reserve ratio. Cash reserve ratio क्या होता है कि the average daily balance that banks is required to maintain with the reserve bank as share of such as percentage of its net demand and time liability, यानी एनडीटीएल का कुछ परसेंटेज जो कि केंद्रीय बैंक द्वारा फाइनल किया गया है, कमर्शियल बैंकों को आरबीआई के पास हमेशा जमा रखना पड़ता है, उसको बोला जाता है सीआरआर। किसके पास रखना पड़ता है, आरबीआई के पास। अब इसका इफेक्ट कैसे आता है, ये आप एक डायग्राम के द्वारा देख लीजिए। जैसे कि हमने एक एग्जाम्पल के रूप में माना कि सीआरआर कितना है, चार परसेंट, यानी एक हज़ार रुपये किसी ने बैंक में डिपॉजिट कराए। अब एक हज़ार डिपॉजिट कराए तो इसका रूल क्या है, केंद्रीय बैंक ने रूल फाइनल कर रखा है कि इसका चार परसेंट आपको क्या करना पड़ेगा, आरबीआई के पास रखना है। तो अब इसका चार परसेंट कितना हुआ, चालीस रुपये। तो बैंक को क्या करेगा, चालीस रुपये तो उसके पास चले गए। अब बैंक के पास पैसा कितना बचा, नौ सौ साठ रुपये। नौ सौ साठ रुपये जमा बचा है उसके पास, इतना इसको मेंटेन करना पड़ेगा। तो अगर सीआरआर बढ़ा दिया जाता है तो क्या होगा, बैंक के पास पैसा कम होगा, वो आगे लोगों को कम दे पाएगा, और सीआरआर कम कर दिया जाता है तो वो ज़्यादा दे पाएगा। यानी सीआरआर जैसे ही बढ़ता है तो मनी सप्लाई कम हो जाएगी, और सीआरआर कम होता है तो मनी सप्लाई बढ़ जाएगी। ये एक एग्जाम्पल के द्वारा आपको बताया गया। यहाँ डायग्राम में ये चीज़ समझाई गई कि इंक्रीज इन सीआरआर यानी कैश रिजर्व रेशियो अगर बढ़ा दिया जाता है, बढ़ा दिया जाता है तो मोर कैश रखना पड़ेगा किसके पास, आरबीआई के पास बैंकों को। तब जब वो ज़्यादा पैसा बैंक के पास, आरबीआई के पास रख देंगे तो उनके खुद के फंड क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, यानी कि उनकी less money to available to lend to the public, और इसका रिजल्ट क्या होगा, रिडक्शन इन मनी सप्लाई। इसी तरह से हमने क्या किया, डिक्रीज इन सीआरआर। तो डिक्रीज आपने इसमें कर दिया तो इसका इफेक्ट क्या हुआ कि लेस कैश कैप तो आरबीआई, आरबीआई के पास कम रखना पड़ेगा, खुद के पास पैसा ज़्यादा है, खुद के पास अगर ज़्यादा है तो मोर पब्लिक को वो क्या कर सकेंगे, उनके पास पैसा ज़्यादा बचेगा लैंड करने के लिए पब्लिक के लिए, और मनी सप्लाई क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो ये था सीआरआर का इफेक्ट। अब आता है एसएलआर। एसएलआर क्या होता है, जो एनडीटीएल होता है उसी का परसेंटेज, जो कि कैश रिजर्व रेशियो में था परसेंटेज, इस तरह से कुछ परसेंटेज क्या करना पड़ता है, खुद के पास हमेशा रिजर्व के रूप में रखना होता है कि ये मालूम नहीं होता है कि कब कौन सा कस्टमर है वो अपना पैसा वापस निकालने आ जाए। तो कहीं ऐसी कंडीशन ना हो कि लोगों का बैंक से विश्वास उठ जाए कि एक साथ पाँच हज़ार लोग पैसा मांगने आए और उसका वो बैंक चुकाने में सक्षम नहीं रहा और बैंक दिवालिया की कंडीशन में एक अफवाह चलने लग जाती है। तो कुछ रिजर्व होते हैं जो अपने पास मेंटेन हमेशा रखने होते हैं ताकि आकस्मिक आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सके। तो ऐसे परसेंटेज एनडीटीएल का कि जो कि बैंक खुद अपने पास रखते हैं, अगर वो आरबीआई के पास रख रहे हैं तो उसको क्या बोला जाएगा, सीआरआर बोला जाएगा, और खुद के पास अगर रख रहे हैं तो उसको क्या बोला जाएगा, एसएलआर बोला जाएगा। The share of NDTL that banks is required to maintain in safe and liquid assets such as गवर्नमेंट सिक्योरिटी जैसे कैश या गोल्ड, यानी नगद या नगद तुल्य जो चीज़ें होती है उसके रूप में उनको हमेशा खुद के पास मेंटेन रखना होता है। अब इसका इफेक्ट क्या होता है कि when S L R rate is twenty percent, अब जैसे मान माना कि हमने ट्वेंटी परसेंट है तो एक हज़ार रुपये है तो उसमें आठ सौ रुपये की क्या बचेगा उसके पास, वो आगे लैंड कर सकता है। दो सौ रुपये हमेशा उसको क्या रखना पड़ेगा, अपने पास रिजर्व रखना पड़ेगा। अब इसको कम कर दिया तो लोगों को ज़्यादा पैसा देगा क्योंकि उस रिजर्व में कुछ रखना ही नहीं पड़ रहा है। जैसे चालीस परसेंट कर दिया तो अब उसके पास मान लो सौ रुपये है खुद का एनडीटीएल का जमा पड़ा है उसके पास लोगों का, अब उसमें चालीस तो उसे क्या करना पड़ता है, हमेशा अपने पास रखना पड़ता है, तो वो पब्लिक को कितना दे पाएगा, सिर्फ साठ ही दे पाएगा। अब इस रेट को घटा के हमने बीस कर दिया तो वो क्या करेगा, सौ रुपये में से अस्सी रुपये वो क्या कर सकता है, लैंड कर सकता है। तो इसका इफेक्ट इस तरह से आता है। यानी जैसे एस एल आर को इंक्रीज किया, इंक्रीज करते हैं यानी बीस परसेंट आपने चालीस कर दिया तो more reserve to be maintain liquid assets, यानी बैंकों के जो पैसा है वो किसमें जा रहा है, उसका एक रेशियो मेंटेन करने में जा रहा है, तो उसके पास कम पैसा बचेगा पब्लिक को देने के लिए और मनी सप्लाई क्या होगी, रिड्यूस होगी। और इसी तरह से अगर हमने डिक्रीज कर दिया तो मनी सप्लाई क्या होगी, इंक्रीज होगी। नेक्स्ट जो तो इसके जो बचे हुए पार्ट हैं जो क्वालिटी वाले और इसका इफेक्ट्स कैसे पड़ता है अर्थव्यवस्था पर, इन्फ्लेशन पर, वो हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर अध्ययन करेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।